पूरा देश पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस से पहले ही आजादी के जश्न में डूब गया। कल यानी 15 अगस्त को देश पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाएगा। लाल किले की प्राचीर से पीएम मोदी देश को संबोधित करेंगे। देश की आन, बान और शान तिरंगे को सैल्यूट करेंगे, जिसे देखते हुए देश दुनिया की नजर प्रधानमंत्री के भाषण पर होगी। कोरोना काल है तो लाल किले पर होने वाले स्वतंत्रता दिवस समारोह इस बार भी सीमित होंगे, लेकिन इस बार के आजादी दिवस को लेकर जबरदस्त तैयारियां की गई हैं। इसीलिए तैयारियों को फाइनल चेक करने के लिए पूरे कोविड प्रोटोकॉल के साथ फुल ड्रेस रिहर्सल की गई। पीएम कैसे आएंगे, उन्हें कैसे सलामी दी जाएगी, दर्शक दीर्घा में लोग कैसे बैठेंगे, हर चीज की रिहर्सल की गई। 15 अगस्त की सुबह पीएम मोदी सबसे पहले राजघाट जाएंगे। सात बजकर बीस मिनट पर लाल किले पर गार्ड ऑफ ऑनर होगा। साढ़े सात बजे लाल किले की प्राचीर पर पीएम मोदी झंडा फहराएंगे और उसके बाद उनका भाषण होगा। इस बार हर इंतजाम एक नए लेवल पर किया गया। इसके लिए दिल्ली पुलिस के टॉप अधिकारियों ने लाल किले में बैठक की। पुलिस कमिश्नर दफ्तर में भी हाई लेवल मीटिंग हुई और इसके बाद पूरे लाल किले और आसपास के इलाके को फुल प्रूफ सिक्योरिटी से लैस कर दिया गया। बिना इजाजत इस इलाके में परिंदा भी पर नहीं मार सकता, क्योंकि इस जश्न में नापाक साजिशों का जहर घोलने की तैयारी है। सूत्रों के मुताबिक लश्कर जैश ए मोहम्मद के आतंकी घुसपैठ कर सकते हैं। आतंकी संगठन ड्रोन से नापाक साजिश को अंजाम दे सकते हैं, जिसे देखते हुए लाल किले की सुरक्षा को अभेद्य बना दिया गया है। जमीन से लेकर आसमान तक पुख्ता इंतजाम किए गए। पैंतीस हजार से ज्यादा जवानों को तैनात किया गया। लाल किले के गेट नंबर एक को बड़े-बड़े कंटेनर से ब्लॉक कर दिया गया। लाल किले के अंदर चार एंटी ड्रोन सिस्टम लगाए गए हैं। लाल किले के आसपास करीब दो दर्जन पॉइंट्स पर एनएसजी टीम और चांदनी चौक के करीब 300 रूफ टॉप पर स्नाइपर्स तैनात हैं। आसपास पांच किलोमीटर के दायरे में चप्पे चप्पे पर सीसीटीवी से पैनी नजर रखी जा रही। पुलिस को इस बात की भी आशंका है कि टूल किट के जरिए भी स्वतंत्रता दिवस के माहौल को खराब करने की साजिश रची जा सकती है। इसीलिए हर पहलू को ध्यान में रखते हुए पुलिस प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है। इसके साथ ही स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर आज राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद देश को संबोधित करेंगे। हर साल की तरह इस बार भी दिल्ली पुलिस पड़ोसी राज्यों की पुलिस के साथ कोऑर्डिनेशन में है ताकि किसी भी तरह की कोई अप्रिय घटना ना घटे। इसी सिलसिले में दिल्ली के पुलिस कमिश्नर ऑफिस में भी हाई लेवल मीटिंग हुई। सुरक्षा को लेकर और क्या इंतजाम किए गए, इस मुद्दे पर दिल्ली पुलिस के DCP crime branch Chinmay Biswal से बात की IndiaTV संवाददाता अतुल भाटिया ने।
लाल किले में हाई हाई लेवल मीटिंग हुई, इसके अलावा दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर में एक हाई लेवल मीटिंग हुई। मीटिंग जो चल रही है, क्या इनपुट्स इस तरीके के आ रहे हैं, किस तरीके के अलर्ट इस पर दिल्ली पुलिस को मिले हैं?
देखिए, स्वतंत्रता दिवस अतुल एक नेशनल फंक्शन है। इसमें न केवल दिल्ली का बल्कि आसपास के राज्यों का और अलग राज्यों का, देश के अलग राज्यों का भी जिम्मेदारी होता है कि इसमें वो सहयोग करें। और हर साल की तरह इस साल भी दिल्ली पुलिस की तरफ से आज पड़ोसी राज्यों के पुलिस के साथ उनके साथ समन्वय के लिए एक मीटिंग किया गया था। इंटरस्टेट कोऑर्डिनेशन मीटिंग की गई की गई है। इसमें जितने भी मुद्दे हो सकते हैं कोऑपरेशन के लिए, सहयोग के लिए, बॉर्डर की चेकिंग और सीलिंग के लिए और जो भी जिस प्रकार के इनपुट्स या क्रिमिनल्स या अलग अलग प्रकार की गतिविधियों के बारे में इंफॉर्मेशन इंटेलिजेंस शेयरिंग के लिए यह मीटिंग की जाती है और उसके उसके मद्देनज़र हम लोग अपना सुरक्षा व्यवस्था को पुख्ता बनाते हैं। इस साल भी वही किया गया है।
देश आजादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मना रहा। इसकी एक झलक आपको आपको अपनी टीवी स्क्रीन पर भी दिख रही होगी। दिल्ली में राजघाट, संसद भवन, कनॉट प्लेस रोशनी से सराबोर हैं, तो वहीं मुंबई के सीएसटी और बीएमसी भी रोशनी से चकाचौंध है। हर साल की तरह इस बार भी इनकी शोभा देखने लायक है।
अगस्त को हिंदुस्तान आज़ादी की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाएगा और जिसकी तैयारियाँ हिंदुस्तान में जोर शोर से चल रही हैं। इस वक्त हम राजधानी दिल्ली में मौजूद हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के मुख्य कार्यालय के बाहर। ये आरबीआई की मेन बिल्डिंग है और आप देखिए इस बिल्डिंग को बेहद खूबसूरत तरीके से सजाया गया है। ट्राई कलर से इसका जो मेन एंट्रेंस है उसको सजाया गया है और बाकी पूरी बिल्डिंग को एलईडी लाइट का इस्तेमाल करते हुए रोशन किया गया है। पिचहत्तरवीं वर्षगांठ है जो इस बार हिंदुस्तान आज़ादी की मना रहा है और उसी के जश्न की तैयारियों के लिए जो बिल्डिंग है ये सजाई गई है। इस वक्त हम आपको ये दिखाएं तो ये सेंट्रल पार्क का पूरा सर्कल है जिसमें आप देखें ट्राई कलर के जो एलईडी बल्ब हैं उन्हें लगाया गया है ताकि पूरे कनॉट प्लेस को जगमग किया जा सके। रोशनी पूरे कनॉट प्लेस में लगाई जा रही है ताकि जो आज़ादी का जश्न है वो धूमधाम से मना सके हिंदुस्तान।
इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार आठवीं बार कल लाल किले पर झंडा फहराएंगे और देश को संबोधित करेंगे। खास बात यह कि हर बार पीएम की पगड़ी किसी न किसी राज्य और उसकी सांस्कृतिक पहचान को दर्शाती है। इस बार भी उनके भाषण के साथ साथ उनकी ड्रेस पर भी सबकी नजर होगी।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।